मैं बनाना रहे हांडी मेश्रूम, उसके लिए मैं चाहिए मिश्रूम इसतर्व से काच लIven में और टुपरों यह है 시द रहना और यह हनी में तो चला ही बनाना सुरूकर एकक गरम कर लिये हैं , इसमें तेयल बेप्न डालकर गरम कर लिये हैं एक कटा हुआ प्याज इसे फ्राइब कर लेंगे एक प्याज है मिलिंग सा इसे पतला पतला काड़ी है अब इसे फ्राइब कर लेंगे अब इसे निटाल लगें अब मश्रूम को एक बातर में लेंगे इसमें निकांगे मश्रूम और इसमें डाल देंगे दो खड़ा लसन अब इसमें डाल लेंगे एक चुमस लेसन का पिस्ट एक चुमस से थोड़ा सा ज्यादा डालें और यह है थोड़ा सा कटा हुए लेसन इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है यह प्याज पीस लिए है भुना हुए प्याज उसका प्यूश डाल देंगे शारा अब इसमें डालेंगे स्वाद नूसाल नमक इसमें डालेंगे मिल्सी पाओडर धनिया पॉडर और भी से अच्छे से मिक्स कर लें 1,3CZ से अच्छे से मिक्स कर लें अब दस मिनाट के लिए ढख देंगे से अब दस मिनाट हो चुका है चलिए बनाते हैं बनाना शुरू करते हूं हांडी के रम हो चुका है अब इसमें डाल देंगे तेल तो आट पड़ेगा तेल लादी अब इसमें डाल देंगे खड़ा मसाला इसमें तेज बता है लाल मेर्च है डाल चीनी बड़ी लाइची छोटी लाइची लांग साड़े डाल देंगे इसमें और थोड़ा सा जीरा इसे अच्छी से थोड़ा सा तड़कने देंगे अब इसमें डालेंगे हल्दी ङ्डार इसमा जालेंगे ही मस्रूम् तड़ इसमें डालेंगे भीता है अब इसे चलाकर फ्राइब कर लेंगे अच्छी से फ्राइब करेंगे इसे हांडी मस्रूम अब इसे चलाते लिए अच्छी से फ्राइब कर लेंगे इसे कर फ्राइब करेंगे इसे देखते हैं चलाकर इस तरह से पानी के छोड़ दिया है अब इसे अच्छी से फ्राइब करेंगे ताकि मस्रूम भी सीच है और ये लर्सन भी सीच अच्छी से पके अब इसे फ्राइब कर पकने देंगे अच्छी देखते हैं इसे ये देखिए भूना चुका है अच्छी से पुला चुका है अब इसमें डाल लेंगे फोड़ासा पानी अच्छी से पकने देंगे अधकर देखें सब्जी तयार हो या नहीं यह देखते सब्जी सब्जी बनकर तयार हो चुका है इस तरह का सब्जी बनकर प्यार हो चुका है बैस को आफ कर देते हैं तरह को देखें से सब्जी नहीं अच्छी सब्सक्राइब में प्यावा जवका जब दिता है जती है